हाई द्यूरे फ्रेंद असलाम लेकूं वेलकम बेक टी बीडीबी स्पाय हाव यू दूई थैंक यू स्टो मच गाइस में सपोर्ट करने के लिए और मेरी वीडियो उसको बहुत साय लाइक करने के लिए सो गाइस इस वीडियो में मैं एक इंडियन तमियर साइकलोजिकल थ्विल्र फिल्म को रिवेल करूंगी उसका टाइटल है वन निनो का डाइन वन निनो का डाइन विली सुई जैनवरी 10, 2014 में आयम डीबी पर वन निनो का डाइन को मैंने है 8.1 स्टार्स आउट आउट अफ ओके गाइस लेस गो टो रिवेल दा मूवी मूवी के बिग्निंग में दिखाते हैं एक रॉक स्टार गौतम गौतम को मैंटर इनलेस की बिमारी होती है उसके ब्रेन में 25% ग्रे मैटर मिसिंग होता है ग्रे मैटर मेजर कॉंपोनेंट होता है नर्वे सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए गौतम को हैलोसिनेशन आती थी एक मिस्टीरियस परसन की उसका बिलीफ था कि उसके पैरेन्स के तीन कातिलों में से ये एक बंदा है गौतम जब एक बच्चा था उसने कंवेंस कर लिया था कि वो ही अतीम है और अज्यूम कर लिया था कि उसके पैरेन्स मर चुके हैं गौतम को ना ही उनके नाम पचा थे और ना ही उनके फेस्स One day Gotham के concert पर Gotham वही mysterious person को देखता है और उसको chase करता है एक famous journalist Samira concert को shoot कर रही होती है वो Gotham को follow करती है और वो shoot करती है Gotham किसी imaginary object से fight कर रहा था Gotham surrender करता है police को कि वो motherer है तीन लोगों का पहला mother उसने बेलफेस्ट में किया दूसरा पूने में और तीसरा हभी हैदराबाद में Gotham custody से release हो जाता है जब समीरा वो footage अपने news channel पर चलाती है Gotham के doctor के मताबिक अगर Gotham उन तीन लोगों के इलावा किसी fourth person को hallucinate कर ले तो वो ठीक हो सकता है Gotham vacations के सिलसिले में गोवा जाता है समीरा उसके पीछे गोवा जाती है और Gotham को convince करती है कि वो दो person है जो Gotham को follow कर रहे हैं पहले journal है समीरा जो Gotham का एक खयाल है और वो Gotham से interview के सिलसिले में आई है और दुसरी समीरा जो real Gotham की fan है Gotham समीरा को पसंद करने लग जाता है लेटर Gotham समीरा को कुछ लोगों से save करता है जो समीरा का कतल करना चाहते थे ये दोनों बचते बचाते एक isolated island पर पहुँच जाते है Gotham को सच पता चलता है fourth imaginary person का कि ये समीरा का एक drama था समीरा वहाँ से चली जाती है एक disturbed journalist के तौर पर time के साथ Gotham को समीरा के intentions के बारे में पता लगता है कि वो सिर्फ उसकी help करना चाहती थी समीरा हेदरबाद छोड़ देती है गौतम उसका पीछा करता है one night गौतम accidentally समीरा की birthday plan spoil कर देता है समीरा बहुत दुस्य में होती है गौतम ये भी convince करता है शायद वो गलत था बचपन से के उसको कोई मार देना चाहता है लेकिन mysterious person समीरा को मारना चाहता था गौतम उसको safe करता है समीरा को पता चलता है के mysterious person boa based crime boss है Antonio Risarios Antonio समीरा को इसलिए मारना चाहता था क्योंकि समीरा expose करने वारी थी Antonio की company जो seat soul करती थी उसमें hydrogen canide शामिल था hydrogen canide एक तरह का acid होता है गौतम उन्टोनियो से समीरा के office के toilet में मिलता है गौतम को लगता है ये उसका illusion है इसी चक्कर में वो उन्टोनियो के head पर shoot कर देता है उसी time गौतम को पता लगता है कि रियल में उसने उन्टोनियो को मार दिया है गौतम को ये भी पता लगता है कि वो सही था उसके parents का murder हुआ था एक old taxi driver जो Gotham के तीन imaginary person में से था वो बताता है कि two London based person ने उसके parents को मारा है जिसमें एक Antonio था और एक का पता नहीं था अभी Gotham के father ने taxi driver को एक bag दिया था Gotham को देने के लिए उस bag के अंदर एक पुराना रोबेक्स क्यूब था एक key और एक British coin था समीरा और Gotham लंडन जाते हैं ये दूदों और एक driver गुलाब सिंग पर murder attack होता है Gotham का लंडन concert manager माइकल मारा जाता है रोबेक क्यूब की mystery solve हो जाती है उस पर एक bank account number था जिसके अंदर एक save deposit box होता है जिस box के अंदर एक dry sample महफूज था Gotham के उपर फिर एक murder attack होता है bank parking lot में समीरा गुलाब सिंग के साथ गाइब हो जाती है इसलिए kidnapping के चकर में police Gotham का arrest कर लेती है two men's उसे बचाने के लिए आते हैं इन दोनों में से एक Gotham का fan होता है Gotham ने जिस इनसान को bell fist में मारा था वो कोई hallucination नहीं थी real murder था taxi driver actual में business man था वो ही murderer था Gotham के parents का और real taxi driver उसके fan के father थे और business man नहीं अपनी कार से taxi driver को hit किया था actual में taxi driver innocent था Gotham और business man इट दुसरे से मिलते हैं businessman बताता है वो और Gotham के father friends थे और scientist भी वो दोनों golden rice की काश्ट कारी पर काम कर रहे थे golden rice की ये variety थी कि वो हर मौसम में grow हो सकता था Gotham के father ने refuse कर दिया उसको sale करने के लिए वो उसको globally free में distribute करना चाहते थे इसी बात को ले कर business man और Antonio ने उनको मार दिया जब business man ने Gotham को उसके parents के बारे में बताने से मना कर दिया तो Gotham ने उसको मार दिया एरपोर्ट के रास्ते पर Gotham एक school bus देखता है और उसमें children's एक rhyme सिंग कर रहे थे उससे याद आता है ये rhyme वो सिंग करता था जब उसकी mother ने उससे सिखाई थी Gotham को याद आ जाता है उसके घर का रास्ता एक टूटा फोटा गर Gotham वहाँ अपने parents की photograph find करता है जिनका नेम चन ब्रेसकर और कलियानी होता है लेटर Gotham golden rice को इंटेडियूस करता है global convention में the second rain revelation movie के last scene में Gotham golden rice field पर खरा होता है the end ओके गाईस अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक शियर और कमेंट करेगा और मेरी चानल ब्यूटी भी स्पार को सब्सक्राइब करेगा साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देगा ताके मेरी न्यू वीडियो आने की अपडेट आपको मिल जाए अपना बहुत खायल रखेगा अल्ला आपिस और थैंक्स पर वाचिंग